नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Shan fashion Designer में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही खूबसूरत स्लीव डिज़ाइन दिखाएंगे। तो ये डिज़ाइन कैसे बनाएंगे, ये हम मैचिंग कपड़े से बनाएंगे। ये हमने अपनी sleeves की नॉर्मल ही cutting की हुई है। तो ये देखिए हमारी sleeves है चौदह इंच। जितनी हमारी sleeves तैयार है उससे हमें दो इंच कम कर लेना है। तो ये हमने cutting की है बारह इंच। तो बनने के बाद ये हमारी चौदह से साढ़े चौदह इंच तैयार आ जाएगी। इसकी मोरी हमने ली हुई है यहाँ से ग्यारह इंच। ये हमने आधे इंच का दबाव छूटा हुआ है, ये हमारा दबाव में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम जो हमारी sleeves का आगे का भाग है उसकी cutting करेंगे। ये हमने दो पीस लिए हुए हैं इस प्रकार से। तो हमारी जो आस्तीन है उसके आगे का हिस्सा है ग्यारह इंच, हमारी मोहरी है तो उससे हम दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे। ये हमारा मार्जिन के लिए दबाव में आ जाएगा और ये हमारा यहाँ से चौदह इंच पर निशान लगाएंगे।
दो इंच एक्स्ट्रा दे रही तो।
तो एक साइड से हम निशान लगाएंगे चार इंच पर, मार्जिन छोड़कर, और दूसरी साइड से निशान लगाएंगे सात इंच पर। ये हमारा चार इंच है, ये हमारा सात इंच है। तो इसे हम ऐसे सीधा करेंगे इस प्रकार से। और अब हमें इसकी cutting कर लेनी है। तो दोस्तों हमारा डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत आने वाला है। हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए अपने कपड़े को और हार्ड करने के लिए हम इसके ऊपर पेपर फ्यूज चिपका लेते हैं। तो ये देखिए हमने अपने पीस के नीचे पेपर फ्यूज चिपका दी है और हमारा जो कपड़ा है वो हार्ड हो गया है। अब इस प्रकार से हम इसके ऊपर ऐसे अपने दूसरे कपड़े को रखेंगे और इसके इस साइड, इस साइड और इस साइड सिलाई लगाएंगे।
अब हम एक पैर की सिलाई लगाएंगे। हमने ये तीन तरफ सिलाई लगा दी है और ये जो हमारा है ये एक साइड हमारा जो सीधा भाग है वो खुला भाग रह गया है। अब हम नोक के ऊपर से ऐसे कटिंग कर लेंगे, इससे हमारी नोक मोटी नहीं होगी और आराम से बारीक पलट जाएगी। अब हम इसे पलट लेंगे इस प्रकार से और पलटने के बाद इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। पहले हम प्रेस से इसे सेट करेंगे और उसके बाद सिलाई लगाकर, आप चाहे तो बिना सिलाई के भी इसे यहाँ पर प्रेस की सहायता से जमा सकते हैं। पीस प्रेस से अच्छी तरीके से जम गया है, इसके ऊपर हम सिलाई नहीं लगाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ एक सेंटर में कट लगाएंगे। उसके बाद सबसे पहले हम जो हमारा बड़ा भाग है उसे इस प्रकार से रखेंगे और फिर उसके ऊपर छोटा भाग। अब हमें ये देखना है कि हमारी जो sleeves हैं वो हमें यहाँ पर 11 इंच तैयार रख लेनी है। ये देखिए हमारे 11 इंच तैयार हैं। ये भाग हमारा ऊपर आ गया है। अब हम यहाँ पर कोई पिन लगाएंगे। अगर आपके पास पिन नहीं है तो हम यहाँ पर सुई भी लगा सकते हैं। ये हमने यहाँ पर सुई लगा ली है। अब हम अपनी आस्तीन के खुले भाग पर सिलाई लगाएंगे, इसे बंद करेंगे। तो सबसे पहले हमें ये देख लेना है कि सिलाई हमें कहाँ पर लगानी है। हमें सिलाई यहाँ पर लगानी है। ये हमारी आस्तीन और हमारा कफ बिल्कुल तैयार आ जाएगा।
एक कट हमें अपनी स्लीव्स पर लगा लेना है इस प्रकार से और इसे इस प्रकार से सीधा कर लेना है ऐसे। और ये देखिए, ये हमारा सिलाई वाला भाग है। इसमें हम इस प्रकार से ऐसे रखेंगे और ये हमारी सुई का भाग है, इसे हम नहीं उठाएंगे। जो हमारा सुई से नीचे का भाग है ये, इसे हम इसके ऊपर ऐसे रख लेंगे इस साइड, और इस प्रकार से इसे यहाँ पर हमें दबा कर रखना है और ऐसे अपनी sleeves को उल्टा करेंगे। और यहाँ पर अच्छी तरीके से देख लेंगे कि ये हमारा कट हमारी sleeves वाली सिलाई पर है कि नहीं। इसे अच्छी तरह से यहाँ पर लगाएंगे और इसके चारों तरफ सिलाई लगा देंगे इस प्रकार से। और ये हमने सिलाई लगा दी है। इसके बाद हम अपनी आस्तीन पर यहाँ पर ओवरलॉक कर लेंगे जिससे हमारा धागा ना निकले। और अब हम इसे सीधा करेंगे और अपनी सुई को ऐसे निकाल लेंगे। और निकालने के बाद इसके ऊपर हम अच्छी तरीके से प्रेस लगाएंगे, इससे हमारा कप अच्छी तरीके से जम जाएगा। और उसके बाद हम इसके ऊपर बटन वगैरह लगाएंगे जिससे हमारी आस्तीन और भी खूबसूरत नज़र आएगी। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि हमारी आस्तीन कैसे तैयार होती है। और ये हमने अपनी sleeves पर प्रेस लगा ली है और उसके बाद यहाँ पर तीन बटन भी लगा दिए हैं सुई और धागे की सहायता से। तो इसी के साथ हमारा डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों, हमारा डिज़ाइन आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।